नीट परिच्छा 17 जुलाई 2022 को आयोजित की गई थी जिसमें करीब 18 लाग कुमिद्वार सामिल हुए थे National Testing Agency NTA द्वारा नीट रिजल्ट जारे होने के बाद नीट E-Score के आधार पर देश के टॉप Medical Collegeों में MBBS और BDS के कोर्सों में एडमिशन मिलेगा लेकिन क्या आप जानते हैं मेडिकल फिल्ट में केरियर बनाने के लिए National LGBT Interns Test नीट एक्जाम का पास होना जरूरी नहीं है बिना नीट एक्जाम कौलिफाई किये भी आप मेडिकल फिल्ट में आप अच्छा केरियर बना सकते हैं तो आज की वीडियो में हम भी स्टार से जानेंगे वह कौन कौन से मेडिकल के कोर्स हैं जो हम बिना नीट पास कीए कर सकते हैं तो बने रहे इस वीडियो में इससे पहले आप हुमार चैनल पर नयए हैं चैनल को प्लीश सथ्क्राइब करें और बैल आगएनप्रेश करना ना बोलें अगर आप फिजिक्स, केमेस्ट्री, मैथ, विसेंगों के साथ एंट्रिमेडियर की परिथा पास कीश है तो आप बिना नीट एक्जाम के कई मेडिकल कोर्स करके अपना केरियर बना सकते हैं। उन में पहले नमबर पे आता है बिएस सी नर्सिंग बिएस सी नर्सिंग चाल सार का ग्रेजुएशन लेवल का कॉर्स है जिसे करने के बाद उमिद्वार इस्टाप नर्स रजिस्टर नर्स नर्स टीचर मेडिकल कोडर जैसी पोस्ट के लिए अपलाइग कर सकते हैं। नर्सिंग के लिए वैसे तो नीट अनिवारे नहीं है लेकिन अब कई राज्यों में नीट इसकोर के माध्यम से बियस्सी नर्सिंग एडमिशन होने लगे हैं इस कोर्स के करने के बाद उमिद्वारों को सलाना तीन लाग से आठ लाग रुपए तक की सेलरी मिल सकती है इस ल करने के बाद नेट्रिशियन पूर्ट टेकनोलोजिस्ट और रिशर्च पतों पर आप नोकरी पा सकते हैं जहां आप सलाना पांच लाख रुपए तक का पैकेज हासिल कर सकते हैं इस लिस्ट में तीसे नमबर पे आता है बिएस्सी बायो टेकनोलोजी इस को करने के लिए आपको 35,000 रुपए से एक लाख सलाना फी जमा करनी पड़ सकती है यह कोर्स तीन से चार साल में पूरा हो सकता है और इस कोर्स को करने के बाद बायो टेकनोलोजिस्ट पत पर आप नोकरी कर सकते हैं जहां सलाना पैकेज 5 लाख रुपए से 9 लाख रुपए तक आपको मिल सकते हैं इस लिस्ट में चौथे नंबर प्यासता है बिएस्सी एगरिकल्चर साइंस बिएस्सी एगरिकल्चर साइंस चार साल का अंडर गेजुएट बैचलर डिगरी का कोर्स है कई कॉलेज हो में इस कोर्स में एडमिशन के लिए एंट्रेस एक्जाम भी आयोजित किये जाते हैं अगर आप किसी सरकारी कॉलेज यानि यूनिवस्टरी में बिएस्सी एगरिकल्चर करना चाहते हैं तो आपको साथ हजार रुपए से पंद्रह हजार रुपए सालाना फीज जमा करने होंगी वही प्राइवेट कॉलेज और यूनिवस्टी में इसकी फीज 20 हजा रुपए से 80 हजार रुपए प्रतिवर्श होती है इस कूर्स के बाद आप एग्रोनॉमिस्ट एरिकल्चर साइन्टिस्ट और एग्रो बिजनेस जैसे पदों पर काम कर सकते हैं इस कूर्स के बाद आप हर साल 5 लाख रुपए से 9 लाख रुपए तक कमा सकते हैं यह थी व और भी इंटरिस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चनलों को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन पेस करना ना भूलें